आखिर भगवान आदिशेष lakshman ji की मृत्यु कैसे हुई? kisne mara था उन्हें? उनके जीवन के अंतिम समय क्या हुआ था? श्री राम उस समय कहाँ थे और क्यों प्रभु श्री राम ने उन्हें नहीं बचाया? lakshman जी की मृत्यु से जुड़ी एक एक घटना को जानने के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहें। OM GANPATAYE चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें। इससे हमें और भी अच्छा कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। अयोध्यापुरी में धर्म पूर्वक प्रजा पालन करते हुए श्री रामचंद्र जी को दस हजार वर्ष बीत गए थे। कुछ समय बीतने पर तपस्वी का रूप धारण कर काल राजद्वार पर आया। उस समय lakshman जी राजद्वार पर खड़े हुए थे और वह lakshman से बोले कि राजा जी से बोलो कि मैं एक महत्वपूर्ण कार्य के लिए यहाँ आया हूँ और मैं महर्षि अतिबल का दूत हूँ। lakshman जी तुरंत ही श्री राम के पास पहुँचे और उन्हें उस तपस्वी के बारे में बताया कि वह आपसे मिलना चाहता है। श्री राम जी ने कहा, तुम उन्हें तुरंत मेरे पास लेकर आओ। lakshman जी उस तपस्वी को श्री राम के पास ले आए। वो तपस्वी बोला, महाराज जी की जय हो। श्री रामचंद्र ने उस तपस्वी को आसन पर बैठाया और उनसे कुशल पूछते हुए बोले, आप अब उनका संदेशा कहिए जिन्होंने आपको दूत बनाकर भेजा है। तब मुनि उत्तर देते हुए बोले, हे राजन, मैं अपना संदेशा आपसे एकांत में कहना चाहता हूँ। हम दोनों के बीच बातचीत करते समय यदि तीसरा जन उसे सुने तो वह आपके हाथ से मारा जाए। श्री राम ने ऐसा करना स्वीकार किया और lakshman से कहा, हे सौमित्रे, जाओ तुम द्वार पर खड़े रहो, वहां से द्वारपाल को भी हटा लो। जब तक हम दोनों बातचीत करते रहें तब तक हमारे पास देखने या हमसे बातचीत करने कोई ना आवे। यदि किसी ने ऐसा किया तो उसे मैं अपने हाथ से मार डालूंगा। lakshman जी को द्वार पर नियुक्त कर श्री राम जी ने उस तपस्वी से कहा, अब आप कहिए। वह ऋषि बोले, प्रभु, मुझको पितामह ब्रह्मा जी ने भेजा है। मैं एक प्रकार से आपका ही पुत्र हूँ। मेरा नाम काल है। मैं सबका संहार करने वाला हूँ। भगवान पितामह ब्रह्मा जी ने कहा है कि इन लोकों की रक्षा के लिए तुम्ही ने जो मृत्यु लोक में अपने रहने की अवधि बांधी थी वह अब पूरी हो चुकी है। तुम ही पूर्व काल में माया द्वारा लोक का संहार कर महासागर में सोए थे। उसी समय मैं उत्पन्न किया गया था। आपने प्रजा को महादुखी देखकर रावण का वध करने के लिए मनुष्य का रूप धारण किया था। आप केवल अपने संकल्प से महाराज दशरथ पुत्र हुए। अब आपकी मृत्यु लोक में रहने की अवधि जो आपने स्वयं निर्धारित की थी वह पूर्ण होने वाली है। हे वीर, तुम्हारा मंगल हो। यदि अभी और प्रजा का पालन करने की तुम्हारी इच्छा हो तो आप और यहाँ वास करें। बस ब्रह्मा जी का यही संदेशा था। श्री राम बोले, ब्रह्मा जी के ये वचन सुनकर और तुम्हारे आगमन से मैं बहुत प्रसन्न हूँ। तीनों लोकों का कार्य सिद्ध करने के लिए मेरा ये अवतार हुआ है। मैं जहाँ से आया हूँ मैं वहीं चला जाऊंगा। मैं तो पहले ही यहाँ से चलने का विचार कर चुका था। अतः ब्रह्मा जी ने जो कहा है वो शीघ्र होगा। जिस समय श्री राम जी काल से बातचीत कर रहे थे, उसी समय श्री राम जी से मिलने महर्षि दुर्वासा राजद्वार पर आए और लक्ष्मण जी से बोले, मुझे शीघ्र ही श्री राम से मिलवाओ। ऋषि के शब्दों को सुनकर लक्ष्मण ने पहले तो उनका सत्कार किया और फिर उन्हें संबोधित करते हुए बोले, हे प्रतापी, मुझे कार्य के बारे में बताइए, प्रयोजन क्या है, मैं क्या कर सकता हूँ? हे ब्राह्मण, राघव उत्सुकता से इसे करेंगे, पर आप कृपया प्रतीक्षा करें। लक्ष्मण जी की ये बात सुनकर दुर्वासा जी क्रोध में जल उठे और क्रोधित स्वर में लक्ष्मण से बोले कि अभी के अभी अगर तुम मुझे राम के पास नहीं लेकर गए तो मैं तुम्हें, राम को, तुम्हारे राज्य को श्राप दे दूंगा। यहाँ तक कि मैं भरत के पुत्रों को भी नहीं छोड़ूंगा और ना ही तुम्हारे। मैं अपने क्रोध को नियंत्रित करने में असमर्थ हूँ। लक्ष्मण जी ने सोचा कि अगर मेरे प्राणों के बदले बाकी सबके प्राणों की रक्षा होती है तो कोई बात नहीं, और बिना कुछ सोचे ही वे भीतर चले गए और प्रभु श्री राम को दुर्वासा जी के आने के बारे में बताया। श्री राम ने तब महर्षि दुर्वासा से भेंट की। कुछ समय तक उन दोनों का वार्तालाप हुआ। फिर दुर्वासा जी अपने आश्रम लौट गए। उनके जाते ही श्री राम को काल के साथ की हुई अपनी विकट प्रतिज्ञा का स्मरण हुआ और वे व्याकुल हो उठे और शोक में डूब गए। लक्ष्मण जी तब प्रभु श्री राम के पास गए। उन्होंने देखा कि दुखी राघव का मुख नीचे की ओर झुका हुआ है। लक्ष्मण बोले, आप मेरे लिए चिंतित ना होइए, विधि के विधान को कोई नहीं बदल सकता। आप बिना किसी हिचकिचाहट के मुझे मार डालें, क्योंकि जो पुरुष अपने वचन नहीं निभाता वह नरक का भागीदार होता है। श्री राम ने तब वहां अपने समस्त मंत्रियों, विद्वानों को बुलाकर सब कुछ कह सुनाया और उनसे सलाह मांगी। तब वशिष्ठ जी बोले, मैंने पहले ही सब कुछ देख लिया था। आपका लक्ष्मण जी से अलग होना निश्चित है। आप अपनी प्रतिज्ञा झूठी ना पड़ने दें, इससे धर्म का भी विनाश होता है। तीनों लोकों की रक्षा के लिए आप लक्ष्मण जी को त्याग दें। तब श्री राम ने लक्ष्मण जी से कहा, हे सौमित्रे, धर्म में बाधा ना पड़े, इसीलिए मैं तुम्हें त्यागता हूँ। तुम इस राज्य को छोड़कर चले जाओ, क्योंकि साधु जनों के मतानुसार त्याग और वध एक समान है। श्री रामचंद्र जी के ये वचन सुनकर लक्ष्मण जी विकल हुए और आंखों में आंसू भरे हुए वे श्री राम जी की सभा को त्याग कर बाहर निकल गए। वो अपने घर भी न जाकर तुरंत सीधे सरयू नदी के तट पर पहुंचे। फिर आचमन कर और हाथ जोड़ और समस्त इंद्रियों का निग्रह कर श्वास रोक कर योगाभ्यास करने लगे। इस प्रकार लक्ष्मण जी को योगाभ्यास करते हुए देख इंद्र, अप्सराएं, देवता और ब्रह्म ऋषि उन पर फूलों की वर्षा करने लगे। मनुष्यों को दिखलाई न देकर देवराज इंद्र आए और महाबलवान लक्ष्मण जी को शरीर सहित उठाकर स्वर्ग को चले गए। संपूर्ण देवता विष्णु जी के चतुर्थ भाग रूपी लक्ष्मण जी को स्वर्ग में आया हुआ देख बहुत प्रसन्न हुए। लक्ष्मण जी का त्याग कर श्री राम जी दुख और शोक में संतप्त हो गए थे और अधिक समय तक उनका वियोग ना सह पाए थे। जय श्री राम। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परम पिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।